अखनूर के बट्टल में सेना का बड़ा ऑपरेशन जारी है, जहां पर सेना ने एक आतंकवादी को मार गिराया है और जो बाकी बचे हुए आतंकी हैं उनकी तलाश की जा रही है और कोशिश की जा रही है कि उनको जल्द से जल्द यहां पर मार गिराया जाए। लेकिन इस बीच जो एलओसी का एरिया है वहां पर सेना हाई अलर्ट मोड पे है और लगातार एलओसी के एरिया में सेना किस तरह से निगरानी कर रही है वो आप यहां पर तस्वीरों में देख सकते हैं। लगातार चप्पे चप्पे पर सेना जो है वो यहां पर पेट्रोलिंग कर रही है और ये देखने की कोशिश कर रही है कि पाकिस्तान की तरफ से कोई एक्टिविटी यहां पर तो नहीं हो रही। लेकिन जिस तरीके से यहां पर बट्टल की बात करें तो वहां पर एक बड़ा ऑपरेशन आज सुबह यहां पर शुरू हुआ था। जो खबर थी उसके मुताबिक बट्टल का एक एरिया था जहां पर मंदिर के पास तीन आतंकवादी देखे गए थे और इन आतंकियों ने वहां पर सेना की एम्बुलेंस चल रही थी उसको यहां पर पहले टारगेट किया, लेकिन उस हमले में सेना को किसी तरह का कोई नुकसान जो है वो नहीं हुआ। लेकिन उसके बाद से ही सेना का बड़ा ऑपरेशन वहां पर जारी है। सेना ने जो आतंकी हैं उनको ट्रैप कर लिया है और अब वहां पर एक आतंकवादी मारा भी गया है और सेना ने अब उस इलाके में जो आतंकी बताया जा रहा है कि एक बेसमेंट में वहां पर मंदिर के पास छिपे हुए हैं, उनको मारने के लिए टैंक्स जो हैं वो भी वहां पर डिप्लॉय किए हैं ताकि इन आतंकियों को जल्दी से जल्दी यहां पर मारा जा सके। लेकिन इस बीच सेना किस तरीके से पाकिस्तान की साजिशों पर पानी फेरने के लिए बॉर्डर पर निगरानी कर रही है वो आप यहां पर तस्वीरों में देख सकते हैं। इसी तरीके की निगरानी पूरी एलओसी पे यहां पर की जाती की जा रही है। सेना के पास लगातार इस तरह के इनपुट हैं कि बॉर्डर पार यहां पर जो आतंकी संगठन है, खासतौर पर जैश ए मोहम्मद, हिजबुल मुजाहिदीन और यहां पर जो अलग दूसरे संगठन हैं वो अलग अलग तरह की साजिशें रच रहे हैं। आतंकी इस समय अलग अलग लॉन्च पैड्स में यहां पर बैठे हुए हैं और उनकी कोशिश यही है कि वो अब यहां पर किसी बड़े हमले को अंजाम दे। लेकिन सेना जो है उसका एंटी इन्फिल्ट्रेशन ग्रिड जो है वो यहां पर काफी स्ट्रांग है। आप देख सकते हैं कि सेना किस तरीके से लगातार चप्पे चप्पे पर यहां पर निगरानी रख रही है ताकि अगर किसी तरह की कोशिश हो तो उसको यहां पर नाकाम कर दिया जाए। अगर पिछले यहां पर पंद्रह दिन के पे, पे देखें तो कई हमले यहां पर आतंकियों ने किए हैं, खासतौर पर कई टारगेटेड अटैक्स जो है वो आतंकियों ने यहां पर किए हैं। उसके बाद से ही सेना यहां पर बड़े ऑपरेशंस चला रही है। सेना की कोशिश यही है कि जो ये आतंकी हैं जो अलग अलग इस समय मॉडस ऑपरेंडी यहां पर इस्तेमाल कर रहे हैं उनको उन्हीं की भाषा में यहां पर जवाब दिया जाए। और अभी हाल ही में नॉर्दर्न कमांड के जो जीओसी हैं उन्होंने भी कहा है कि पिछले पांच सालों में सात सौ बीस आतंकी जो हैं वो यहां पर मारे गए हैं। ऐसे में जरूर आतंकी यहां पर बड़ी कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन यही सेना के बहादुर जवान हैं जो आतंकियों की सारी कोशिशों को नाकाम कर रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट एजाज अहमद के साथ Shahnawaz Khan, news nation, LOC, Akhnoor.
News nation अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।